तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। देखिए, झारखंड में आज एक न्यूज आई है और इसमें बोला गया है कि बीस हजार पदों पर नियुक्ति की जो है रास्ता साफ हो गया है और यह न्यूज दैनिक जागरण में आया है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या बोला गया है न्यूज में। अब क्या बीस हज़ार सच में वैकेंसी देगी या सरकार दो साल से केवल ऐसे ही हमें दिलासा दिला रही है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या है न्यूज में। देखिए, बोला गया है कि नियमावलियों, जो नियमावली बनी है, नियमावलियों में संशोधन से बीस हजार पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। अब बोला गया है कि दर्जन भर यानी कि बारह से ज़्यादा नियुक्ति नियमावलियों से हटी झारखंड से मैट्रिक इंटर पास करने की अनिवार्यता। मतलब कि जो पहले होता था ना कि झारखंड का अभ्यर्थी ही केवल अप्लाई कर पाएगा, अब उसको हटा दिया गया है। तो झारखंड वालों के लिए तो बैड न्यूज़ है यार, क्योंकि बाहरी आदमी घुस जाएगा, डेफिनेटली घुसेगा। ठीक है, तो इसमें जो है झारखंड के लोगों का नुकसान है। अब देख लेते हैं क्या बोला गया है, कौन कौन सी वैकेंसी है बीस हज़ार पद। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। देखिए, बोला गया है कि राज्य सरकार, रांची ब्यूरो में बोला गया है कि राज्य सरकार ने एक दर्जन से भी अधिक नियुक्ति नियमावली में उस प्राविधान को हटा लिया है जिसमें नियुक्ति हेतु आरक्षण सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थी के लिए झारखंड के स्कूल कॉलेज से मैट्रिक एवं इंटर उत्तीर्ण होना अनिवार्य किया गया था। ठीक है, जनरल कैटेगरी के जितने भी लोग थे उनको जो है झारखंड का निवासी होना अनिवार्य किया गया था। इससे लगभग बीस हजार पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। इन पदों पर दो माह में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने की संभावना जताई जा रही है। ठीक है, दो महीने के अंदर। आगे बोला गया है कि इसके अलावा एक दर्जन यानी कि बारह से अधिक अन्य नियुक्ति नियमावली जो है पाइपलाइन में है, मतलब कि सीरीज में है, आने ही वाला है, जिसमें उक्त प्राविधान हटाने की कार्रवाई की जा रही है। इनमें से कुछ नियमावलियां क्रमिक या विधि विभाग में है। ठीक है, क्रमिक या विधि विभाग में है। एक मिनट इसको पूरा देख ही लेते हैं यार, कहाँ तक जाएगा। ठीक है, विधि विभाग में है और इसमें बोला गया है कि विभाग में है तो कुछ नियमावली कैबिनेट की स्वीकृति के लिए भेज दी गई, मतलब कि कुछ अभी जो है विधान सभा में है, ठीक है, और कुछ को जो है जेएसएससी के पास है। इन नियमावलियों में संशोधन के लगभग पचास हजार और पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो जाएगा। ऐसे में प्रथम चरण में सहायक आचार्य के लगभग पच्चीस हजार पदों पर होने वाली नियुक्ति भी सम्मिलित है। यानी कि समझ रहे हैं, लगभग सत्तर हजार वैकेंसी जो है इस तरह से झारखंड का होना अनिवार्य को हटा दिया जाएगा। दरअसल राज्य सरकार ने पूर्व में नियोजन नीति में तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति में स्थानीय युवाओं को प्राथमिकता देने के लिए अभ्यर्थी का झारखंड के शैक्षणिक संस्थानों से मैट्रिक एवं इंटर परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य किया था। आरक्षण श्रेणी के अभ्यर्थी को इससे छूट दी गई थी। तृतीय श्रेणी के सभी पदों से संबंधित नियुक्ति नियमावली में यह प्रावधान सम्मिलित किया गया था पिछले वर्ष, ठीक है, यानी कि 2022 में क्या बोला गया था कि झारखंड उच्च न्यायालय द्वारा, यानी कि झारखंड हाईकोर्ट जो रांची में है, उच्च न्यायालय द्वारा सरकार की नियोजन नीति रद्द किए जाने के बाद राज्य सरकार ने इस प्रावधान को हटा लिया। इसके बाद नियुक्ति नियमावली में इस प्रावधान को हटाने की प्रक्रिया शुरू की गई। दो माह में कई बहालियां निकलने की संभावना है, ठीक है, और कौन कौन से हैं अभी हम लोग जानेंगे। दो माह में कई बहालियां निकलने की उम्मीद है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी कि जेएसएससी ने इसकी संभावित समय सीमा तय कर दिया है। हालांकि इन दो बहालियों का विज्ञापन इस माह के पहले सप्ताह में जारी करने का था। एक था एसएससी सीजीएल और दूसरा था जेएसएससी जेई, ठीक है, लेकिन अभी तक उसका नोटिफिकेशन नहीं आया है। पहले सप्ताह में जारी होने की संभावना जताई गई थी, लेकिन अभी तक विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। इसमें जो है झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी यानी कि जैसे सीजीएल जैसा कि मैंने बताया, और झारखंड नगर पालिका संवर्ग और जो है आपका झारखंड जूनियर इंजीनियरिंग जेई, तीन प्रकार के थे यार, ठीक है, लेकिन किसी का भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का विज्ञापन सम्मिलित है। झारखंड डिप्लोमा स्तर जेई का भी सम्मिलित है, इसी माह में दूसरे सप्ताह में आने वाला था, लेकिन अभी तक जारी नहीं हुआ है, ठीक है। देखिए बोला गया कि दूसरे सप्ताह में ही उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा भी आने वाला था, लेकिन विज्ञापन मई के दूसरे सप्ताह में जारी होगा। महिला पर्यवेक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 महिला जो बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग है, विज्ञापन इसी माह के तीसरे सप्ताह में आएगा। कोई गारंटी नहीं है, बस ये बोल देते हैं यार, ठीक है, ऐसे तो दिलासा दिला रहे हैं, हम सभी जानते हैं क्या होने वाला है, ठीक है। राज्य में संचालित औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में विभिन्न व्यवसायों में सात सौ सैंतीस प्रशिक्षण अधिकारियों आईटीआई जो इंस्ट्रक्टर हैं नियुक्ति के लिए विज्ञापन मई के अंतिम सप्ताह में जारी होगा, ऐसा बोला गया है, ठीक है, गारंटी नहीं है। अब देखिए यहाँ पे कौन कौन सी वैकेंसी है तो देख लेंगे। बोला गया है कि इन नियुक्ति नियमावलियों से हटाई गई है अनिवार्यता, यानी कि अब जो है झारखंड की अनिवार्यता को हटा दिया गया है। देखिए यहाँ पे बोला गया है पहला जो है आपका, पहला है आपका झारखंड मोटरयान निरीक्षण नियुक्ति नियमावली, ठीक है, और 2023। अगला है झारखंड लिपिक सह टंकक संवर्ग नियुक्ति यानी कि वैकेंसी नियमावली 2023। अगला है झारखंड सचिवालय सेवा संशोधन नियमावली 2023। अगला है झारखंड राज्य समाहरणालय लिपिक संवर्ग नियुक्ति नियमावली 2023। अगला है श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी नियुक्ति संशोधन नियमावली 2023। अगला है झारखंड सचिवालय आशुपालिक सेवा नियमावली 2023। अगला है झारखंड सचिवालय लिपिक सेवा संशोधन नियमावली 2023। नेक्स्ट देख लेते हैं तो है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग डिप्लोमा आपका तकनीकी एवं अन्य विशिष्ट योग्यताधारी संचालक नियमावली 2023। फिर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी कि जेएसएससी परीक्षा स्नातक स्तर तकनीकी एवं विशिष्ट योग्यता। उसके बाद है आपका झारखंड कर्मचारी चयन आयोग इंटर लेवल का संचालन नियमावली 2023, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा स्नातक स्तर यानी कि सीजीएल, फिर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग टेंथ लेवल का, ठीक है। फिर है आपका झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जो है इसमें आपका इंटर लेवल कंप्यूटर ज्ञान एवं कंप्यूटर में हिंदी टंक रहता, मतलब कि क्लर्क का। फिर झारखंड नगर पालिका सेवा संवर्ग संयुक्त परीक्षा। तो ये सभी परीक्षा से जो है झारखंड की अनिवार्यता को हटा दिया गया है, यानी कि अब झारखंड के बाहर के भी लोग अप्लाई कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, इस तरह के जो न्यूज़ आता है ना तो झारखंड के लोगों को खोल जाता है। अब क्यों ना खोले भाई, राज्य हमारा, ठीक है, राज्य हमारा, दूसरा आदमी क्यों नौकरी करेगा? सिंपल सी बात बताइए, जब दूसरे राज्य में ये रूल नहीं है तो हम लोग के राज्य में क्यों? अब यहाँ पे दो चीज़ होगी, अगर जुलूस हुआ मतलब कि आंदोलन हुआ, ठीक है, प्रोटेस्ट हुआ, तो जो है नियुक्ति प्रक्रिया में बाधा आएगी, और अगर प्रोटेस्ट नहीं हुआ तो नियुक्ति प्रक्रिया होगी। अब देखना क्या होता है, मैं आपको इसी तरह से हमेशा अपडेट रखा करूँगा, ठीक है। तो जो भी होगा हम आपके साथ जुड़े रहेंगे, आप हमारे साथ जुड़े रहिए, साथ मिल के देखेंगे। एंड जो भी वैकेंसी आए उसको फिलअप कर देना है, लेकिन ये तो गलत हो रहा है, आपको भी देखने से लग रहा है और हमें भी देखने से लग रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अगर आप में से कोई भी झारखंड के कैंडिडेट हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इन फ्यूचर में आपको यहाँ पे बहुत सारी वीडियो मिलने वाली हैं जिससे आपको बेनिफिट होने वाला है। साथ ही अगर आपका कोई दोस्त है जो झारखंड में स्टडी कर रहा है तो प्लीज़ यार उन तक शेयर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं हर एक छोटी से बड़ी अपडेट देता हूँ जो कि यूथ के लिए इंपॉर्टेंट होती है, एंड ऑथेंटिक वीडियो देता हूँ, मैं कभी भी गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देता हूँ आपको, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching this video, bye bye, जोहार, जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।